हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CISF Tradesman Result 2021 के बारे में। यहाँ पर दोस्तों सीआईएसएफ रिजल्ट को लेकर कैंडिडेट्स के काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि सर भर्ती प्रक्रिया तो पहले ही इतनी लंबी हो चुकी है, क्या रिजल्ट की प्रक्रिया भी इतनी ही लंबी रहने वाली है? आखिर सीआईएसएफ ट्रेडमैन की जो रिजल्ट है उसे क्यों नहीं डिक्लेयर किया जा रहा है? आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और साथ ही एक और जो कमेंट काफ़ी ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, जो आप सभी को जानना यहाँ बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेटों का कमेंट आ रहा था कि क्या सर CISF Tradesman की जो पद थे उसे भी यहाँ पर बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं दो टॉपिक पर बात करने वाले हैं। सबसे पहला मुद्दा हमारा होगा कि रिजल्ट कब तक आएगी, आखिर सीआईएसएफ रिजल्ट क्यों नहीं जारी कर रहा है, क्या पूरे तरह से रिजल्ट की प्रोसेस पूरी हो चुकी है या नहीं हो चुकी है, या सीट में बढ़ोतरी को लेकर यहाँ पर CISF Tradesman की जो रिजल्ट है उसे यहाँ पर रोका जा रहा है, क्या संभावना बन रही है। क्योंकि दोस्तों कैंडिडेट्स के मन में यह सवाल इसलिए चल रहे हैं पद बढ़ाने को लेकर, क्योंकि जब सीआईएसएफ की नोटिफिकेशन जब रिलीज़ की गई थी, इस पर यह साफ-साफ डिक्लेयर किया गया था कि सीआईएसएफ में पदों की बढ़ोतरी की जा सकती है और साथ ही यहाँ पर पदों में यहाँ पर घटौती भी की जा सकती है। दोनों चीज़ों की बातों यहाँ लिखी गई थी। यहाँ पर आप जाकर वहाँ पर इंपॉर्टेंट सेक्शन में उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर देख सकते हैं। इसलिए कैंडिडेट्स के मन में कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर कन्फ्यूजन है। पद तो यहाँ घटेंगे नहीं, जो, जो आपके 914 पोस्ट हैं वो हैं। अगर पद बढ़ते हैं तो कितने बढ़ सकते हैं, और यहाँ पर पद बढ़ने से जो कैंडिडेट एक या दो नंबर के लिए यहाँ पर जो अनसेलेक्टेड हो रहे थे वो भी इसमें सेलेक्टेड हो सकते हैं। पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो सूत्रों की माने सीएसएफ की ट्रेडमैन की नई वैकेंसी भी आने वाली है, जिसके कारण यहां पर पदों में बढ़ोतरी को लेकर यहां पर जो आप सभी को निराशा भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि सीआईएसएफ की जब न्यू रिक्रूटमेंट आएगी तो इसमें पद बढ़ाने की बात यहाँ पर होगी ही नहीं। पर ऐसी अभी कोई भी सीआईएसएफ के तरफ से ऑफिशियली अपडेट नहीं दिया गया है कि सीआईएसएफ की यहाँ पर न्यू वैकेंसी आ रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि सीआईएसएफ 2021 के अंदर यहाँ पर न्यू नोटिफिकेशन भी जारी करने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों संभावना हो सकती है, क्योंकि जो सीआईएसएफ की जो एग्ज़ाम हुई थी उसमें जो पेपर है वो काफ़ी इजी I थी, जिसको लेकर यहाँ पर कटअप तो थोड़ी हाई जाएगी ही जाएगी, क्योंकि नॉर्मली पेपर काफ़ी ज़्यादा इजी थी और काफ़ी सारे कैंडिडेट जो है पेपर से खुश भी थे, क्योंकि सीआईएसएफ के इस दौर में काफ़ी जो है ईजी क्वेश्चन आए थे, जिसके कैंडिडेट ने काफ़ी अच्छे से जिन्हें प्रिपरेशन किया था उनकी यहाँ पर सिलेक्शन होने की यहाँ पर पूरे चांसेस हैं। क्योंकि दोस्तों अगर पद बढ़ते हैं तो जो कैंडिडेट एक या दो नंबर से यहाँ पर डिसक्वालीफाइड हो रहे थे, जिनके अंदर शॉर्टलिस्टेड नहीं हो पा रहे थे, वो भी इसके शॉर्टलिस्टेड हो सकते हैं। पर यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दोनों चीज़ बता देता हूँ कि अगर सी की रिजल्ट जारी होती है, मेरिट बनती है, तो हो सकता है कि उसके बाद जो है वेटिंग लिस्ट भी जारी की जा सके, ऐसी यहाँ पर संभावना बन रही है। पर दोस्तों यहाँ पर जब तक रिजल्ट नहीं आती है तब तक यहाँ पर कुछ भी कहना यहाँ पर संभव नहीं है, जब तक CISF की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों यह बात होगी कि पद बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी वो CISF जानेगी, और यहाँ पर हमारे कहने या आपके कहने से जो है पदों में इंक्रीजमेंट नहीं की जा सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों देखते हैं कि CISF कब तक है इसके बारे में नोटिफिकेशन जारी करता है या नहीं करता है, या आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट था जो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि इस बात को लेकर इसीलिए चर्चा हो रही थी कि नोटिफिकेशन में दोनों ही कंडीशन दिए हुए थे, जो है पदों को हम बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। घटाने की तो बात होगी नहीं, यहाँ पर बढ़ने ही की बात होगी। अगर बढ़ती है तो काफ़ी सारे कैंडिडेट और भी सेलेक्टेड हो जाएंगे जो यहाँ पर जो सेलेक्ट नहीं हो रहे थे एक या दो नंबर के कारण। अब बात कर लेते हैं CISF tradesman result 2021 की, यानी कि दोस्तों आपकी जो एग्जाम है वो मार्च के महीने में निर्धारित की गई थी। लगभग दोस्तों यहाँ मार्च में निर्धारित की, अप्रैल हो गया, मई हो गया, अब जून हो गया। यहाँ पर दोस्तों दो महीने का समय पूरा लग चुका। यानी कि दोस्तों आपकी जब रिजल्ट, आपकी जब एग्जाम आई थी, जब एग्जाम आयोजित कराई गई थी, उसके बाद ही यहाँ पर आप 10 या 15 दिन के बाद देख सकते हैं कि लॉकडाउन की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी, जिसके अंदर यहाँ पर उन्हीं कर्मचारियों को बुलाया जा रहा था जिनकी काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता थी, और सारे बाकी सारे कर्मचारियों को यहाँ पर वर्क एट होम के लिए। तो वर्क एट होम से दोस्तों आप सभी की रिजल्ट तो प्रिपेयर नहीं की जा सकती है, इसके चलते कहीं ना कहीं रिजल्ट में देरी हो रही है। तो यहाँ पर दोस्तों अब जो है काफ़ी जगह पर अनलॉक की प्रक्रिया हो चुकी है, और अनलॉक की प्रक्रिया के कारण कर्मचारियों को 25 ही परसेंट यहाँ पर वर्क पे बुलाया जा रहा है जिनकी ज़्यादा आवश्यकता है, क्योंकि दोस्तों आवश्यकता है उसी के कारण यहाँ पर जो है कर्मचारियों को बुलाया जा रहा है। और धीरे धीरे करके यहाँ पर जो आप सभी के लिए कर्मचारी डिपार्टमेंट को और ज़्यादा इम्प्रूव भी किया जाएगा, क्योंकि रिजल्ट को लेकर काफ़ी देरी हो चुकी है, भर्ती प्रक्रिया में भी काफ़ी लंबा समय लग चुका है, क्योंकि आपको पता है कि भर्ती कब की है, यहाँ पर आपने फॉर्म कब भरा है और यहाँ पर एग्जाम कब हुई है, इस चीज़ को आप भी जानते हैं। तो रिजल्ट से जुड़ी हुई आप ये अपडेट जान सकते हैं कि जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि यहाँ पर जून में तो ये दोस्तों आपकी 100% है कि रिजल्ट यहाँ पर आप सभी के लिए तैयार है। लगभग जो रिजल्ट की प्रोसेस है वो यहाँ पर 70 से 80% जो पूरी हो चुकी है, और यहाँ थोड़ी सी बातें हैं, थोड़ी सी और वर्क है, उसके उसके बिना पर आपकी रिजल्ट जारी हो जाएगी। और साथ ही दोस्तों रिजल्ट जारी होने के बाद जो कैंडिडेट्स की डिमांड आ रही है कि इसमें पदों में थोड़ी इंक्रीजमेंट होनी चाहिए कि और जो कैंडिडेट हैं जिन सेलेक्ट हो सकते हैं, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेहतर भी होगा। तो इस चीज़ को लेकर CISF जो है ट्रेडमैन इस पर विचार कर रहा है, इस पर संभावना बन रहा है। अगर दोस्तों संभावना बनेगी, अगर पदों में इंक्रीजमेंट होगी, तो यहाँ पर रिजल्ट पे थोड़ी सी आपको और लेट करनी पड़ेगी, जून के जगह पर जुलाई पे भी जा सकती है। पर दोस्तों ऐसा अभी तक जो है CISF की तरफ से अपडेट नहीं दिया गया है। तो इसलिए दोस्तों अभी पदों की बढ़ने वाली अपडेट जो है वो पूरी तरह से फेक ही मान जा, मानी जा सकती है, क्योंकि अगर पद बढ़ते तो CISF की तरफ से आप सभी के लिए एक जो है इंपॉर्टेंट नोटिस और ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया जाता है। अब दोस्तों रिजल्ट, रिजल्ट दोस्तों यहाँ पर जून के आपको फोर्थ वीक में आपको देखने को मिल सकती है, इससे पहले आपको देखने को नहीं मिल सकती है। क्यों? क्योंकि वर्किंग जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो है कर्मचारियों की वजह से, क्योंकि आधे कर्मचारी आ रहे हैं और आधे कर्मचारी नहीं आ रहे हैं। इस चीज़ को लेकर यहाँ काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी है और रिजल्ट में कहीं ना कहीं इसी वजह से देरी हो रही है। नहीं तो अगर 100% कर्मचारी वर्क करते तो आपकी रिजल्ट जो है अभी तक जारी कर दी गई थी, पर कर्मचारियों के ना वर्क करने के कारण यहाँ पर जो है आपकी रिजल्ट की प्रोसेस में थोड़ा सा डिले हो रहा है और ये ज़्यादा डिले आपको नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों जून के फोर्थ वीक तक यहाँ पर 100% श्योरली है CISF tradesman की जो रिजल्ट है वो यहाँ पर डिक्लेयर कर दी जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों और थोड़ा सा आप इंतजार करें, अगर इससे रिलेटेड या पद बढ़ने से रिलेटेड या आप इसके बीच हमारे पास रिजल्ट को लेकर कोई भी अपडेट आएगा तो सबसे पहले अपने चैनल study zone के माध्यम से आप तक अपडेट कर देंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं study zone को तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि CISF tradesman की हर एक नई अपडेट या नई रिक्वायरमेंट की अपडेट सबसे पहले आपको हमारे चैनल study zone में मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।